Namaskaar Doosto, Trending Tech Channel में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Trending Tech। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले खबर की बात करें जहां पर Microsoft Surface Go 2 की तरफ से, जैसा कि आपको पिक्चर में दिखाया गया है कि इसका लेआउट कुछ ऐसा होगा। पुराने मॉडल के कंपैरिजन इसमें कम बेजल देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको 10 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलेगी और साथ में आपको टोटल 1920 1280 का स्क्रीन रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा, जो कि अच्छी बात है। अगर बात करें ओएस की तो इसमें हमको विंडो 10 का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा। बाकी र्यूमर ये बता रहे हैं कि इसकी प्राइस 30,000 के आसपास हो सकती है। बाकी ये टैबलेट मई मंथ में लॉन्च हो सकता है। आप क्या कहते हो मुझे बताना ज़रूर नीचे कमेंट्स में। तो बात करते हैं जहां पर अगली खबर को लेकर फिर माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से बताया जाता है कि माइक्रोसॉफ्ट ने एक लिंक ऐड किया है Windows Search Bar में, जो कोरोना वायरस इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड होगा, जिसे यूज़र इजीली एक्सेस कर सकता है और नई जानकारी के बारे में जान सकता है। आपको ये फीचर कैसा लगा मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो अगली खबर की बात करें जहां Redmi K30i की तरफ से बताया जाता है कि ये स्मार्टफोन लास्ट अप्रैल में लॉन्च हो सकता है और ये 5G variant के साथ में आएगा, जिसमें हमको 48 मेगापिक्सल का कैमरा भी देखने को मिल सकता है और इसकी प्राइस 19,000 के आसपास बताई गई है। बाकी दोस्तों र्यूमर ये बता रहे हैं कि ये फ़ोन Redmi K30 के नाम से चीन में लॉन्च हो सकता है। बाकी की स्पेक्स में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा, सिर्फ इसमें एक डिफरेंस यही होगा जैसा कंपनी की तरफ से बताया गया है कि इसमें हमको 48 मेगापिक्सल की बजाय 64 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल सकता है। बाकी आप क्या कहते हो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो अगले खबर की बात करें जहां Canon EOS RS की तरफ से बताया जाता है कि ये 8K तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकता है, जो कि अच्छी बात है। दोस्तों इसका पहला फीचर यही है कि ये Canon EOS RS mirrorless camera lens के साथ में आता है और साथ में इसमें हमको डुअल कार्ड का स्लॉट भी मिल जाता है, जो कि मेरा फेवरेट है। 120 FPS तक 4K recording कर सकता है, जो कि अच्छी बात है। बाकी देखते हैं कि ये कैमरा कब लॉन्च होगा और किस प्राइस में लॉन्च होगा और इंडिया में ये कैमरा हमें कब देखने को मिलेगा। आपको ये कैमरा कैसा लगा मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो बात करते हैं जहां पर अगली खबर को लेकर सैमसंग गैलेक्सी वॉच की तरफ से। दोस्तों सैमसंग ने अनाउंस किया है कि Blood Pressure Monitoring के लिए एक न्यू ऐप आ सकता है Galaxy Watch 2 के लिए, जो कि अच्छी बात है। बाकी देखते हैं कि इस बार सैमसंग हमारे लिए क्या कुछ नया लेकर आता है। आप क्या कहते हो मुझे कमेंट में बता सकते हैं। तो बस फिलहाल वीडियो में दोस्तों इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक और शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं रोज़ाना आपके लिए ऐसे ही टेक वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो फिलहाल वीडियो में दोस्तों इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।